नमस्कार, मैं हूँ आंचल काद्यान और आप देख रहे हैं एनडब्ल्यूआई। आज भारत अपनी आजादी की 75वीं वर्षगांठ मना रहा है। आजादी के इस अमृत महोत्सव में हर घर तिरंगा अभियान चलाया जा रहा है। आजादी के अमृत महोत्सव के तहत स्वतंत्रता दिवस को खास बनाने के लिए सरकार हर घर तिरंगा कैंपेन चला रही है। हर तरफ तिरंगा लहरा रहा है, लोग आजादी के रंग में डूबे नजर आ रहे हैं। लेकिन इस बीच एक हैरान कर देने वाली खबर भी सामने आई है, या फिर कह लीजिए कि आजादी के जश्न को खराब करने की कोशिशें की जा रही है। दरअसल एक तरफ जहाँ देश का हर नागरिक 75वें स्वतंत्रता दिवस को लेकर उत्साह से सराबोर है और अलग-अलग तरह से कार्यक्रमों से आजादी के इस विशेष उपलब्धि को अमृत महोत्सव के रूप में मना रहे हैं, तो वहीं कुछ असामाजिक तत्व अपने देश विरोधी कर्तव्य से माहौल खराब करने का प्रयास भी कर रहे हैं। और ये मामला है Uttar Pradesh के Kushinagar का, जहां एक समुदाय विशेष के युवक ने अपने घर पर पाकिस्तान का झंडा फहराया है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर खूब तेजी से वायरल भी हो रहा है। जैसा कि आप इन तस्वीरों में भी देख पा रहे हैं कि युवक घर की छत पर झंडा फहरा रहा है। बताया जा रहा है कि परिवार के लोगों ने उसे ऐसा करने से काफी मना किया, लेकिन उसने परिवार वालों की एक भी नहीं सुनी। बहरहाल वायरल वीडियो का स्थानीय प्रशासन ने तुरंत संज्ञान लेते हुए अभियुक्त को गिरफ्तार कर लिया है। तो वहीं इसी घटना से लेकर स्थानीय लोग काफी ज्यादा आक्रोशित भी नजर आ रहे हैं, लेकिन इस घटना से जहन में कई सारे सवाल भी उठ रहे हैं। ठीक 15 अगस्त से दो दिन पहले इस तरह की घटना का सामने आना क्या देश की सुरक्षा के लिए सही है? और आज इस तरह की साजिश रची गई है, क्या इसके पीछे किसी बड़े संगठन का हाथ हो सकता है? सवाल तमाम सारे हैं जो जहन में इस समय आ रहे हैं, लेकिन जवाब एक का भी नहीं है। फिलहाल तो सभी की नजरें खासकर Kushinagar के लोगों की इस पर टिकी हुई है कि पूछताछ के बाद क्या निकलकर सामने आएगा, या फिर सच में इस युवक से किसी बड़े संगठन का वास्ता है। फिलहाल इस रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही। देखते रहिए एनडब्ल्यूआई।